हलो सुपर इन्वेस्टर्स बात करेंगे एक न्यू सोलार शेर के बारे में जो कि सोलार सेक्टर में EPC प्रोजेक्ट्स एन कॉंट्राक लेने का काम करती है और ये शेर रॉकेट बना हुआ है आप इस शेर को स्टेडी करके बाइंग के बारे में सोच सकते हो जिसका दो में को आने वाला है दो में को मतलब अभी परसो ही इसका रिजल्ट दो दिन बाद ही इसका रिजल्ट आने वाला है अच्छली देखा जाए तो सोलार शेर के सभी कंपनियों के पास और बुक काफि स्ट्रॉंग है और इस कंपनी का भी अभी जो मार्च कॉर्टर का लेना तो आप वाट्साड कर सकते हो या फिर आप चाहते हो जानना चाहते हो कि मैं कौसा Madam part करता हूं और क्यूं करता हो तो आप demo करते हो वह ब्रेकाउट करके यह शेर उपर जा रहा है पी हाला कि काफी महेंगा है 280 का है बट सोलार सेक्टर में सभी के पी काफी महेंगे हो चुके है EPS है 17 का और Debt Ticket Ratio है 0.90 का ROCE है 27 परसेंट और ROE है 46 परसेंट दोनों काफी बढ़िया है प्रमोर्टर होल्डिंग 62 परसेंट है वो भी ठीक है FII का होल्डिंग 1.20 परसेंट है और DII का होल्डिंग 2 परसेंट है वो भी ठीक ठाक है कंपनी के सब्टेंबर का सब्टेंबर हाफ यर ली में सिस करोड का प्रॉफिट आया था और अभी मार्च में कितना प्रॉफिट आएगा यह काफी इंपॉर्टन रहेगा जैसे कि मार्केट को लग रहा है कि रिजल्ट अच्छे आएंगे इसलिए इसमें सरकीट लग रहे है लगातार तो आप इस कंपनी को स्टेडी करके बाइंग के बारे में सोच सकते हो जो कि सोलार EPC प्रॉजेक्स में काम करता है कंपनी का नाम है ओरियाना पावर लिमिटे कंपनी का नाम है जिसमें लगातार तेजी बनी भी है दो मेको सेकेंड मेको इसका कॉर्टर का रिजल्ट है मार्ज कॉर्टर का इसको आप स्टड़ी करके कॉर्टर रिजल के पहले भी बाइंग के बारे में सोच सकते हो तैंक्य फ्रेंट्स